गुड मॉर्निंग फ्रेंस तो कैसे हो आप सभी आप सभी आप सभी लोग अच्छे ही होंगे तो फ्रेंस जैसा कि हमने लाश्ट अपिसोड में देखा था कि आलडर हूँ के अपने घर पर ना होने की वज़स से जिन तुरंते उनके घर के वो सिक्रेट जगह में घुश जात हैं पर इस पर जवान वहां मना करते हुए कहता है कि आपको पता है ना कि मैं सराप नहीं पीता पर इसके जब दिल पर चोट लगी हूँ तो सराप पी लेना चाहिए क्योंकि मैंने कौंसलिंग में देखा था जब जिन को फैमली के घर में रहने के लिए कहा गया था तो बढ़ दिलासा देने के लिए ही बैठे हुए हैं अब इस पर वे वहां हसने लगता है तवे यह वो सिक्रेट जगह पर जिन आगे की और बढ़ते हुए उस गेट तक पहुच गया हूँता है जहां वो यहां की आसपास की जगह को देखते हुए आगे की और बढ़ रहा अब इतना कहकर वो यहां से चला जाता है वहाँ इधर जिन उस गेट के पास हा उसे वहाँ देख रहा होता है कि इस पर कोई फार्मेशन तो नहीं लगा हुआ है और उसे वहां कोई भी फार्मेशन नहीं मिलता इसलिए वो वहां तुरांती फैंक की दी गई की को बाहर नि इवेंट के खतम होते ही मुझे लगता है जो फैमिली हमें बता देगी कि इन्हें लिंजे की स्ताधी जुआन से करनी है या नहीं तभी अब इधर जिन उस गेट को अपनी की की मदद से खोल लीता है और यहां से आगे बढ़ते ही जिन वहां देखता है कि यहां तो हर जग गरम होनी की वजए से वहां नहीं लए पाता है और तभी उसे यहां तुरणी उसे वहां से ले लीता है दर असल वो राड उसे ते निकालने के लिए बनाया गया था और वो वहाँ खुद को समहाली नहीं पा रहा होता है, वहीं दोसी तरफ एल्डर हूँ और उनकी बेटी रॉंग जू फैमली के घर से अब जाही रहे होते हैं, इसलिए यह देख लिंग लंग तुरन थी उस आइस क्रिश्टल को वहाँ तोड़ दीता है, जिस वज़े से यह बात जिन को भी इधर पता चल जाती है, कि एल्डर हूँ अब यहाँ पर आने वाले हैं, पर वो वहाँ खुद को समहाली नहीं पा रहा होता है, पर फिर भी उसके पास अब ज्यादा टाइम नहीं था, उस फायर मस्रूम को यहाँ से लेने के लिए, इसलिए वो खुद को क फायर मस्रूम को तो वहाँ से निकाल लीता है, पर वो अचानक से ही उस राट से छूट नीचे गिरने लगती है, जो देखकर जिन तुरन थी, अपने इस पेच्छल पावर की मदद से उसे वहाँ नीचे गिरने से बचा लीता है, पर तवी इतने में ही वहाँ एक फायर ब क्योंकि वो अपने सामने अल्डर हू को घायल पड़ा हुआ देखता है, इसलिए वो तुरन थी उनके पास आउने वहाँ समहालने लगता है, दरअसल जिन ने तुरन थी अपने आपको अल्डर हू में चेंज कर लिया था, क्योंकि उसके पास रूप बदलने वाली पावर इसके बाहर आने के बाद की अल्डर हू आपकी हलत अभी कैसी है, इस पर जिन वहाँ देखता है कि उसके पास अब जादा टाइम नहीं बचा हुआ है, क्योंकि वो अपने असलिए रूप में आने वाला था, इसलिए वो वहाँ से कहता है कि मैं ठीक हूं, तुम जाओ और स हो जाओ, रात बहुत हो गई है, अब इस पर जवान उन्हें वहाँ रिस्पेक्ट देते हुए यहां से जाने लग पाई, तब ही इतने में ही हम वहाँ देखते हैं कि असलिए अल्डर हू और रॉंग, आपस में बात करते हुए अब अपने घर आ चुके होते हैं, और यह पास जुआन को भी वहाँ आ जाती है, जो सुन वह वहाँ काफित जादा है पीछे देखने की कोसिस करने लगता है, कि अल्डर हू वहाँ है तो यहां पर कौन है, साथ ही जिन भी अब पूरी तरह से वहाँ अपने असी रूप में आने ही वाला होता है, कि तभी हमारा सीन यहां चेंज हो जाता है, जहां एल्डर जो फैंक से पूछ रही होती है, कि उस नए लड़के यानि जिन की बाड़ी की सनरचना काफित जादा अलग है, उपर से उसकी पावस भी काफित जादा है, इसलिए क्या वो सुप्रीम गॉड जिन सुवान हो सकता है, अब यह सुन फैंक कहती है, कि मैं कोई गॉड नहीं हूँ, तो फिर मैं इस बारे में भला कैसे बता सकती हूँ, तभी अब हमारा सीन यहां चेंज हो जाता है, जहां अम तूली को सियाओ के लोगों को काफे सारी जरुरत का समान दे, यहां से जाने में उनकी मदद करती हुए देखते है पर तभी वो सभी लोग तूली के सामने जुक कर, उनकी इतनी मदद करने के लिए उसे ठैंक्यू बोल रहे होते हैं, पर इस पर तूली उन्हें मना करते हुए कहती है, कि इसके कोई सरुरत नहीं है, क्योंकि मैं और आप एक इंसान है, इसलिए अगर एक इंसान ही, दूसर इंसान की मदद नहीं करेगा, तो कौन करेगा, पर इस पर उनमें से एक पर्शन सियाओ के बारे में पूछते हुए कहता है, कि सियाओ अब कैसा है, क्योंकि हमने लाश बार उसे जब देखा था, तो वो काफी जादा घायल था, अब इस पर तूली उन्हें वहां बताते इसलिए आप लोग उसके फिकर ना करें, जब वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगा, तो उसके साथ साथ मैं भी इस जगह से आप लोगों के पास वापर सा जाओंगी, वहीं हम देखते हैं कि सियाओ भी दूर उपर बैटे, तूली की ये सारी बाते सुन रहा हुता है, और उ इसलिए में ही उसके पास सियाओ आ जाता है, और तूली से उनकी मदद करने के लिए ठैंक्यू कहता है, इस पर तूली भी कहती है, कि इसकी कोई ज़रत नहीं है, क्योंकि हम दोनों एक ही जाती से विलॉंग करते हैं, इसलिए हमें हमेसा एक दूसरे का खयाल रखना अब यह सुनते ही सियाओ वहां तूली के कदमों में गिर जाता है, और अपनी जान बचाने के लिए तूली को ठैंक्यू कहने लगा, और कहता है कि मैं समुन्दर से गुजरते हुए इस सिलिएंग आलन पर नहीं आया था, बलकि यहां आने का मेरा कुछ और ही मक्सद था, स अखर उस सिक्रेट गेट के अंदर क्या-क्या है, पर तभी इतने में ही वहां पर जिन आ जाता है, और कहता है कि इस बारे में मेरे लिए बताना काफिस जदा हार्ड है, पर मैंने वहां वही एंसियान आर्टिफेक्ट देखी, जिस बारे में आपने मुझे बताया था, मुझे लगता है सभी लोग उस एंसेन आर्टिफेक्ट को लेने के लिए चांग फैमली के पीछे ही पड़ जाएंगे अब इस पर जिन वहां कहता है कि मैं खास यहां आपको थैंक्यों बोलने के लिए आया हूं क्यूंकि आपने मेरी अभी तक में काफी साधा मदद करी है त तक अपनी असरी दुनिया में नहीं जा पाई हूं जिसके बाद वो उसे लोहे के टुकड़े को बाहर निकाल सियाओ को दिखाते हुए कहती है कि यह मुझे समुंदर के अंदर डूबी हुई एक जहाज से मिली जो कि मेरे फादर की है इसलिए हो सकता है वो अब इस दुनि में तुम्हारी पूरी मदद करूंगा और वैसे भी अब हम एक अच्छे दोस्त है इस पर तुली भी खुस हो जाती है वहीं अब चांग फैमिली के घर में अपने सभी गार्ट को डांट रहे होते हैं कि तुम लोगों के यहां पर होने के बावजूत भी कैसे हमारे सिक्रे को पीटा है उसे मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी अब इस पर वी वहां बताते हुए कहता है कि जुआन ने बेहुंस होने से पहले हमें बताया था कि वह परसन जो भी था उसने यहां आपका ही भेस लिया हुआ था इसलिए मुझे लगता है क्योंकि हमारे पूरे सि पावर्स है कि वह दूसरों का भेस बदल सकती है पर इस पर एल्डर हुँ वहां कहते हैं नहीं मुझे नहीं लगता कि वह फैंग होगी जरूर यह किसी और ही परशन का काम है अब यह सुन रहां वहां जिन का नाम लगाने लगती है कि यह अभी हमारे आइलेंड पर नया न पर नहीं लगा सकते हैं अब इस पर एल्डर हुग कहते हैं कि जो भी हो अब हमें इस मामले को सरियसली लेना होगा क्योंकि पता नहीं वो जो भी परशन था उसने क्या हमारे सिक्रेट रूम की सारे सिक्रेट चीजों के बारे में जान लिया होगा इसलिए तुम जाओ और पता करो वहीं इस जिन फैंक से कह रहा होता है कि मैं इन सब के बारे में चुप चुप कर पता लगाते हुए अब ठप चुका हूं इसलिए वो लोग जो भी हैं वो यहां खुद सामने क्यों नहीं आते हैं क्या वो यहां मुझसे डरते हैं कि वो मुझसे यहां हार पर इस पर फैंग वहां कहती है, अब तुम जो भी करना चाहते हो, वो तुम कर सकते हो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊंगी, क्योंकि मुझे लगता है अब तुम काफे बड़े हो चुके हो, जिस पर जिन कहता है, कि मैं जानता हूँ, आप मेरे यहां मदद क्यों कर थी, क्योंकि उस फार्मेशन की मदद से, वो सील्ड यहां तूट भी जाता है, तो कोई भी परशन यहां से बाहर नहीं जा सकता है, क्योंकि मेरे सिवा इस पूरे आइलेंड पर किसी के पास उड़ने वाली पावस नहीं है, जो यहां सील्ड के तूटते ही, यहां से अगर भाग सकता है, पर आप परिशान मत हूँ, मैं आपको यहां से बाहर निकाल दूँगा, अब इतना कहकर जिन यहां से चला जाता है, पर उसके जाते ही, फैंक की हालत वहां काफी ज़्यादा खराब हो जाती है, और वहां कहती है, मैं अपनी इस हालत का किसी को भी पत